हेलो एवरीवन, मैं शेखर मधुकर स्वागत करता हूं आप सभी का आज के हमारे the Hindu newspaper reading session में। गाइस, आज हमारा ये दूसरा सेशन है। पहला सेशन मैंने आपके साथ में किया, काफ़ी प्यार आप लोगों ने दिया पहले सेशन को, काफ़ी सपोर्ट मुझे मिला आपका। आप ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जो अपना प्यार है ऐसे ही मुझ पर बरसाए रखें। ठीक है गाइस, चलते हैं और आज का सेशन शुरू करते हैं। तो आप लोग तैयार हो जाइए, अपनी नोटबुक उठाइए और अपने हाथ में एक पेन ले लीजिए और सेशन को शुरू करते हैं गाइस। आइए गाइस, चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। गाइस, सबसे पहले हम नज़र डालते हैं आज की हेडिंग पर, जो कि इस तरह है, pregnant woman dies in ambulance after thirteen hour search for hospital bed. Guys, ये बहुत ही करंट इशू है जो कि काफ़ी चर्चा में है, इसलिए मैंने ये सोचा कि आपके साथ में ये आर्टिकल ज़रूर शेयर किया जाए। तो आप देख सकते हो, pregnant woman dies in ambulance, यानी कि एक प्रेग्नेंट वुमन डाइज मर गई इन एम्बुलेंस, एम्बुलेंस में, आफ्टर थर्टीन आवर सर्च, तेरह घंटे की तलाश के बाद। तलाश किसके लिए थी? फॉर हॉस्पिटल बेड, के हॉस्पिटल में कोई एक बेड मिल जाए, तो इस वजह से वो जो औरत थी मर गई, प्रेग्नेंट थी, वो एम्बुलेंस में ही ख़त्म हो गई। तेरह घंटे की तलाश के बाद भी किसी भी हॉस्पिटल में बेड नहीं मिला। आई गाइस, नज़र डालते हैं इसकी सब हेडिंग पर। Over half a dozen hospitals in GB Nagar denied treatment. Guys, over half a dozen hospitals, आधे से ज़्यादा दर्जन हॉस्पिटल्स जो थे इन जीबी नगर, जीबी नगर मतलब Gautam Buddh Nagar, denied treatment. Guys, denied का मतलब होता है मना करना, रिफ्यूज करना। डिनाइड ट्रीटमेंट यानी कि ट्रीटमेंट देने से ही उन्होंने मना कर दिया था। आधे से ज़्यादा जो दर्जन हॉस्पिटल्स हैं गौतम बुद्ध नगर में, उन्होंने ट्रीटमेंट करने से मना कर दिया उस औरत का। आई गाइस, आगे बढ़ते हैं। गाइस, लिखा हुआ है पैराग्राफ में, an eight month pregnant woman died in an ambulance, यानी कि एक जो आठ महीने की प्रेग्नेंट वुमन थी, जो महिला थी, डाइड मर गई इन एन एम्बुलेंस, एक एम्बुलेंस में। After her family reportedly, guys यहाँ पर एक वर्ड हमें देखने को मिल रहा है रिपोर्टेडली। अब रिपोर्टेडली का मतलब क्या होता है गाइस? रिपोर्टेडली का मतलब होता है कथित तौर पर, कथित तौर पर। गाइस होता क्या है कि जब जो अखबार छापे जाते हैं, न्यूज़ जब छापी जाती है अखबार में, तो रिपोर्टर्स को जो भी रिपोर्ट मिलती है उसके आधार पर वो छापते हैं और कोई भी सबूत उनके पास में नहीं होता जिससे वो श्योर हों कि ऐसा ही हुआ है। तो इसलिए मीडिया वाले क्या करते हैं, जो अखबार एजेंसीज होती हैं वो अखबार में इस वर्ड का ज़रूर यूज़ करती हैं जिससे उन पर कोई भी केस ना आ जाए, उन पर कोई आँच ना आ जाए। तो रिपोर्टेडली वो शब्द का इस्तेमाल करके चलते हैं। तो आइए समझते हैं और बढ़ते हैं आगे। An eight month pregnant woman died in an ambulance. आठ महीने की जो प्रेग्नेंट वुमन थी वो मर गई इन एन एंबुलेंस में। आफ्टर हर फैमिली रिपोर्टेडली, अब कब मरी वो, यहाँ पर आगे दिया है आफ्टर हर फैमिली रिपोर्टेडली, यानी कि उसका जो परिवार था कथित तौर पर स्ट्रगल्ड किया उन्होंने। स्ट्रगल्ड अब काहे के लिए गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो स्ट्रगल का मतलब होता है संघर्ष करना। After her family reportedly struggled to get her admitted, यानी कि उसको भर्ती करवाने में उन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया। टू अ हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल में, डिस्पाइट अ फ्रेंटिक सर्च, यानी कि एक फ्रेंटिक सर्च के बावजूद भी। डिस्पाइट का मतलब होता है गाइस के बावजूद, के बावजूद। जिन चीज़ों को मैं बताता हुआ जा रहा हूँ गाइस तो आप उनको लिखते चलें, के बावजूद। डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद। तो डिस्पाइट ऑफ फ्रेंटिक सर्च, यहाँ पर एक वर्ड और हमें दिया है फ्रेंटिक। गाइस इस फ्रेंटिक का मतलब होता है फुल ऑफ प्रॉब्लम्स, यानी कि कोई भी जो काम हुआ वो फुल ऑफ प्रॉब्लम्स था, उसमें काफ़ी समस्याएं थी, फुल ऑफ प्रॉब्लम्स। अब गाइस आगे चलते हैं और समझते हैं इस चीज़ को कि आखिर कहना क्या चाहता है। An eight month pregnant woman died in ambulance. अब यहाँ पर एक महिला जो आठ महीने की प्रेग्नेंट थी वो मर गई। आफ्टर हर फैमिली रिपोर्टेडली, यानी कि कथित तौर पर उसकी फैमिली ने स्ट्रगल किया टू गेट हर एडमिटेड, उसको भर्ती करवाने के लिए टू अ हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल में। डिस्पाइट अ फ्रेंटिक सर्च, यानी कि एक ऐसी तलाश के बावजूद जो काफ़ी परेशानियों से भरी हुई थी। फॉर ओवर थर्टीन आवर्स, जो तलाश थी वो करीब तेरह घंटे तक चली। ठीक है गाइस, तब भी उनको हॉस्पिटल में जगह नहीं मिली, बेड नहीं मिला। आइए गाइस आगे चलते हैं। द फैमिली क्लेम्ड, यानी कि जो परिवार है जिसमें महिला मरी है, महिला ने जान गंवाई है, उस परिवार की यहाँ पर बात की जा रही है। द फैमिली क्लेम्ड, क्लेम का मतलब होता है गाइस दावा करना। अब जो परिवार है वो क्या कर रहा है, वो दावा कर रहा है, उस परिवार ने दावा किया। The family claimed she was डिनाइड, डिनाई का तो हम पहले ही मतलब जान चुके हैं, डिनाई का मतलब होता है मना करना। द फैमिली क्लेम्ड, परिवार ने ऐसा दावा किया, शी वॉज डिनाइड ट्रीटमेंट, कि उसको ट्रीटमेंट से मना किया गया, by over half a dozen hospitals, करीब आधा दर्जन से ज़्यादा हॉस्पिटल्स ने मना किया इलाज करने से, इन गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर में। आगे चलते हैं गाइस, आगे लिखा हुआ है guys the district administration. Guys यहाँ पर एक हमें वर्ड नजर आ रहा है एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है गाइस प्रशासन, प्रशासन। तो आप ये सारी चीज़ों को नोट करते हुए चले मेरे साथ साथ। प्रशासन, द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, जो वहाँ का डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है वहाँ के ज़िले का, जहाँ पर ये गौतम बुद्ध नगर की बात की जा रही है, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, सेड, अब उस प्रशासन ने कहा है, इट हैज़ ऑर्डर्ड। अब इट जहाँ पर ये जो यूज़ किया गया है गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो इट यूज़ किया गया है वो एक प्रोनाउन है और इस इट का यूज़ किया जा रहा है इस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है गाइस, इस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इट का यूज़ किया जा रहा है, यानी कि प्रशासन ने इट हैज़ ऑर्डर्ड, अब इसने आदेश दे दिया है, आदेश कर दिया है आप प्रोब, प्रोब का मतलब होता है जांच, इसने आदेश कर दिया है जांच का, टू एसरटेन। अब गाइस यहाँ पर एक वर्ड और हमें मिला एसरटेन। एसरटेन का मतलब होता है गाइस टू फाइंड आउट, यानी कि पता लगाना किसी चीज़ का। अब क्या किया है, वहाँ का जो राज्य, सॉरी वहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जो हमारे ज़िले का प्रशासन है वहाँ का, उसने आदेश दिए हैं जांच के, टू असरटेन पता लगाने के लिए। क्या पता लगाना है उनको, द फैक्ट्स, यानी कि फैक्ट्स पता लगाने के लिए रिलेटेड टू द डेथ, जो उस महिला की मौत है उससे जुड़े हुए जो फैक्ट्स हैं उनका पता लगाने के लिए। Death of a thirty year old Neelam, अब उस महिला का नाम क्या था, नीलम थी और वो तीस साल की महिला थी। आ खोड़ा कॉलोनी रेजिडेंट, गाइस एक खोड़ा कॉलोनी है दिल्ली की, यहाँ पर बात की जा रही है, एक कॉलोनी है जिसका नाम खोड़ा है, तो वहाँ की रेजिडेंट थी। रेजिडेंट यहाँ पर आप देख सकते हो रेजिडेंट, तो रेजिडेंट का मतलब होता है गाइस निवासी, वहाँ की निवासी थी ये जो औरत है जो जिसकी जान गई है। आगे चलते हैं, a Khoda colony resident in the ambulance outside a hospital. अब वहाँ उसकी जो डेथ हुई है वो एम्बुलेंस में हुई है, आउटसाइड अ हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल के बाहर, in Greater Noida, Greater Noida on Friday, Greater Noida में फ्राइडे रात को, ठीक है, on Friday night, Friday night को ये हादसा हुआ। गाइस आगे चलते हैं और समझते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ को।
आगे लिखा हुआ है इन अ video, एक video में सर्कुलेट, गाइस यहाँ पर एक वर्ड दिया है हमें सर्कुलेट। इस सर्कुलेट का मतलब होता है गाइस टू गो वायरल, यानी कि कोई भी video जब वायरल हो जाती है तब इस वर्ड का यूज़ किया जाता है circulate. In a video circulating on social media, एक video है जो सर्कुलेट हो रही है सोशल मीडिया पे, एक उस video में नीलम्स हस्बैंड, जो नीलम के हस्बैंड है, जो, जो महिला मरी है उसका जो हस्बैंड है विजेंद्र सिंह, इज सीन, उनको देखा जा रहा है क्लेमिंग, दावा करते हुए उस video में देखा जा रहा है दैट कि ही हैड प्लीडेड। अब यहाँ पर प्लीड का मतलब होता है गाइस टू रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट करना। यहाँ पर, यहाँ पर प्लीड का मतलब होता है गाइस रिक्वेस्ट करना, टू रिक्वेस्ट। ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। In a video circulating on social media, तो वो video जो सर्कुलेट, सर्कुलेट हो रही है, जो वायरल हो गई है सोशल मीडिया पे, उस video में नीलम हस्बैंड, उसके जो नीलम के हस्बैंड है देख, अ, वीरेंद्र सिंह जिनका नाम है, इज सीन देखे जा रहे हैं क्लेमिंग, दावा करते हुए दैट ही हैड प्लीडेड के उन्होंने रिक्वेस्ट की थी at the doors of several hospitals. Several का मतलब होता है गाइस कई, तो सेवरल हॉस्पिटल्स यानी कि कई हॉस्पिटल्स के दरवाजे पर जाकर के उन्होंने रिक्वेस्ट की। इंक्लूडिंग, इंक्लूड का मतलब होता है गाइस शामिल करना, इंक्लूडिंग यानी कि शामिल करके गवर्नमेंट रन फैसिलिटीज़ यानी कि सरकार के द्वारा जो फैसिलिटीज़ या सरकार के द्वारा जो फैसिलिटीज़ चलाई जा रही है उनको भी शामिल करके। ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। यानी कि उन्होंने कई हॉस्पिटल में जाकर के रिक्वेस्ट की थी, उन हॉस्पिटल्स को शामिल करके जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जा रहे हैं। बिफोर शी, अब ऊपर चलते हैं guys, before she died, before she died यानी कि मरने से पहले, we first went to the ESI hospital. अब ये उसका जो हस्बैंड है वो बयान दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा है we first went to the ESI hospital, सबसे पहले हम ईएसआई हॉस्पिटल गए थे, then to a hospital in sector 30, और फिर हमें एक हॉस्पिटल गए थे जो सेक्टर 30 है वहाँ पर, जिसका नाम है चाइल्ड पीजीआई। ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। फ्रॉम देयर, फिर वहाँ से we went to the Sharda hospital, फिर हम शारदा हॉस्पिटल में गए। All of them refused to admit her, सभी हॉस्पिटल्स ने, सभी ने मना कर दिया। रिफ्यूज का मतलब होता है गाइस मना करना, इस रिफ्यूज का मतलब होता है मना करना। All of them refused to admit her, सभी ने मना कर दिया उसको एडमिट करने से।
हर हस्बैंड एलिज्ड, एलिज का मतलब होता है गाइस आरोप लगाना, और उसका जो हस्बैंड है उसने आरोप लगाया इन द video, जो video वायरल हुई है उस video में उसने आरोप लगाया which surfaced on Saturday morning, जो सरफेस हो गई गाइस, सरफेस का मतलब भी होता है सर्कुलेट, वायरल हो जाना, टू गो वायरल आप लिख सकते हैं। तो जो video वायरल हुई है उस video में उस हस्बैंड ने, जो उस महिला का हस्बैंड है, उसने आरोप लगाया कि हम पहले ई एस आई हॉस्पिटल गए, फिर हम वहाँ से एक हॉस्पिटल और गए जो सेक्टर थर्टी में, फिर हम शारदा हॉस्पिटल गए, और ये भी उस हस्बैंड ने कहा कि ज़्यादातर जो हॉस्पिटल थे, सभी जो हॉस्पिटल थे उन्होंने मना कर दिया उसको एडमिट करने से, ऐसा आरोप लगाया है। ठीक है गाइस, अब आगे चलते हैं। वेंटिलेटर सपोर्ट, गाइस अब जो उसको थोड़ा सा सपोर्ट मिला वेंटिलेटर का, वेंटिलेटर जैसे सांस दी जाती है बेड पे, ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। एक मशीन होती है वेंटिलेटर जिसके द्वारा पेशेंट को सांस दी जाती है, वेंटिलेटर सपोर्ट। अब ये हेडिंग है, आगे चलते हैं, इसमें क्या लिखा है, शी वॉज एडमिटेड, यानी कि उसको भर्ती किया गया था to the government institute of medical sciences, एक मेडिकल साइंसेस यानी कि government institute of medical science एक हॉस्पिटल है इस नाम से जो सरकार के द्वारा चलाया जाता है, उसमें उसको भर्ती कराया गया था। ग्रेटर नोएडा की ये बात है, ग्रेटर नोएडा में। आगे चलते हैं, वेयर जहाँ पर she also got a ventilator, वहाँ पर भी उसको वेंटिलेटर लगाया गया, बट लेकिन इट वॉज टू लेट, लेकिन ये तो बहुत देर हो गई थी, देर हो गया था तब तक। बाई देन, बाई देन का मतलब होता है तब तक, लेकिन तब तक तो बहुत देर हो चुकी थी। आगे की बात करते हैं गाइस, इन ऑल यानी कि कुल मिलाकर के द डेथ हैपेंड, जो मृत्यु है वो हुई इन द एम्बुलेंस, एम्बुलेंस में हुई। कुल मिलाकर के ये कहा जा रहा है जो मृत्यु है वो एम्बुलेंस में ही हो गई। इट सेल्फ यानी कि एम्बुलेंस में ही, इट सेल्फ का मतलब होता है गाइस उसी के अंदर, मतलब सेल्फ का मतलब हम एम्फेसाइज करने के लिए यूज करते हैं। The death happened in the ambulance itself, यानी कि जो डेथ है, जो मृत्यु है महिला की, वो एम्बुलेंस के अंदर ही हो गई, सेड द हस्बैंड, ये बात हस्बैंड ने बताई है। गाइस आगे की बात करते हैं। आगे गाइस लिखा हुआ है Neelam was undergoing treatment. अब नीलम, नीलम जो थी, जो महिला मरी है, वो अंडरगोइंग ट्रीटमेंट यानी कि उसका ट्रीटमेंट चल रहा था फॉर प्रेगनेंसी रिलेटेड, यानी कि प्रेगनेंसी से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस, यानी कि उसका इलाज किस चीज़ का चल रहा था, प्रेगनेंसी से जो रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस है। कॉम्प्लिकेशंस का मतलब होता है गाइस प्रॉब्लम्स। जब कभी ऑपरेशन ख़राब हो जाता है या कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो काफ़ी दुविधा हो जाती है, प्रॉब्लम्स हो जाती है, उसी चीज़ को हम कॉम्प्लिकेशंस बोलते हैं। तो नीलम का इलाज चल रहा था पहले से for pregnancy related complications.
प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई कॉम्प्लिकेशंस जो प्रॉब्लम्स थी उसका इलाज चल रहा था। एट द शिवालिक हॉस्पिटल, और उसका इलाज कहाँ पे चल रहा था? शिवालिक हॉस्पिटल में, इन नोएडा, जो कि नोएडा में है। Which is a private facility said Mister Singh. ये मिस्टर सिंह ने बताया जो कि प्राइवेट फैसिलिटी है, जो अस्पताल शिवालिक हॉस्पिटल है वो एक प्राइवेट फैसिलिटी है, ऐसा मिस्टर सिंह ने बताया। ठीक है गाइस, आगे चलते हैं। ही एलिज्ड, अब एलिज का मतलब होता है आरोप लगाना, मैं बता चुका हूं आपको। ही एलिज्ड, उसने आरोप लगाया that the family also tried, यानी कि परिवार परिवार ने कोशिश भी की टू गेट हर एडमिटेड, उसको भर्ती कराने की। आगे चलते हैं, अब कहाँ पे भर्ती कराने की? To JP and Fortis hospitals in Gautam Buddh Nagar. ठीक है गाइस, तो उसके परिवार ने उसको भर्ती कराने की कोशिश की थी जेपी एंड फोर्टिस हॉस्पिटल्स, जो कि गौतम बुद्ध नगर में आप देख सकते हो। आगे चलते हैं, एंड द मैक्स हॉस्पिटल, एक हॉस्पिटल मैक्स हॉस्पिटल है इन वैशाली गाजियाबाद, यानी कि गाजियाबाद में एक वैशाली नाम की जगह है, वहाँ पर एक हॉस्पिटल, वहाँ पर भी भर्ती कराने की कोशिश की थी। ओनली टू बी टोल्ड, वहाँ पर भी सिर्फ कहा गया दैट कि नो बेड्स वर अवेलेबल, कि वहाँ पर भी कोई भी बेड्स नहीं थे। तो ये इंसिडेंट काफ़ी बहुत ही दुखद है, बहुत ही ज़्यादा निंदनीय है गाइस। आगे चलते हैं, गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, यानी कि गौतम बुद्ध नगर के जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, डीएम हैं, सुहास एलवाई उनका नाम है, सुहास एलवाई हैज़ ऑर्डर्ड, उन्होंने आदेश दे दिया है अ प्रोब जांच का इनटू द इंसिडेंट, यानी कि ये जो इंसिडेंट हुआ है, ये जो घटना हुई है, उसमें जांच का आदेश दे दिया है गौतम बुद्ध नगर के जो डीएम है उन्होंने। एडिशनल डीएम मुनिंद्र नाथ उपाध्याय, एक और वहाँ के डीएम है, एडिशनल यानी कि अतिरिक्त, एक और एक्स्ट्रा, एडिशनल का मतलब होता है गाइस एक्स्ट्रा, एक अतिरिक्त। कभी कभी क्या होता है एक जिले में दो डीएम्स को भी रख दिया जाता है जब कार्यभार नहीं संभाला जाता है तब। तो एडिशनल डीएम मुनिंद्र नाथ उपाध्याय, जो एडिशनल डीएम मुनिंद्र नाथ उपाध्याय हैं, and chief medical officer Deepak Odi, और एक चीफ मेडिकल ऑफिसर जो दीपक ओडी हैं, will probe the matter. Probe का मतलब यहाँ पे जांच करना, यहाँ पर जो प्रोब है गाइस वो वर्ब की तरह यूज की जा रही है, और अब तक हमने जो ऊपर प्रोब को देखा था वो नाउन की तरह थी। तो जो एक DM Munindra Nath Upadhyay and chief medical officer Deepak, और एक चीफ मेडिकल ऑफिसर जो दीपक है, दीपक ओडी उनका पूरा नाम है, विल प्रोब द मैटर. तो ये दोनों मिलकर के क्या करेंगे, मैटर की जांच करेंगे। आगे चलते हैं गाइस।
द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो वहाँ का जो जिला प्रशासन है, सेड, उस प्रशासन ने कहा है इन एन ऑफिशियल स्टेटमेंट, ये जो सारी बातें जिला जो प्रशासन है वहाँ का, उस प्रशासन ने ये सारी चीज़ें कही हैं कि दीपक ओडी और जो मुनींद्र नाथ उपाध्याय हैं ये पूरे मैटर की छानबीन करेंगे, पूरे मैटर की जांच पड़ताल करेंगे, जांच करेंगे। आगे चलते हैं गाइस। अ सिमिलर इंसिडेंट, एक ऐसा ही मामला, सिमिलर का मतलब समान, इंसिडेंट का मतलब घटना, एक ऐसी ही घटना वॉज रिपोर्टेड, दर्ज की गई। एक ऐसी ही घटना, एक तो यहाँ पर जो गौतम बुद्ध में घटना हुई है वो एक घटना है, और आगे दिया जा रहा है अ सिमिलर इंसिडेंट, एक ऐसी ही घटना वॉज रिपोर्टेड, दर्ज की गई इन गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर में भी एक ऐसी घटना दर्ज की गई on the night of twenty, on the night of May twenty five, यानी कि पच्चीस मई को भी एक ऐसी घटना दर्ज की गई गौतम बुद्ध नगर में। When a newborn died, जब एक न्यूबॉर्न यानी कि जो शिशु है, जो नया जन्मा जो शिशु है, when a newborn died, जो शिशु था वो मर गया, एलिजिडली यानी कि कथित तौर पर, ऐसा पक्का नहीं है, सिर्फ newspaper छाप रहा है ऐसा। When a newborn died allegedly due to lack of medical support, जब एक शिशु मर गया, ड्यू टू का मतलब होता है इसकी के कारण और लैक ऑफ होता है की कमी से, तो मेडिकल सपोर्ट की कमी से एक शिशु मर गया। एज क्योंकि हिज फादर केप्ट शटलिंग, क्योंकि उसके जो पिता थे वो भटकते रहे, शटलिंग करते रहे, इधर से उधर जाते रहे। From one hospital to another, एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल की तरफ वो जाते रहे, तो मेडिकल सपोर्ट की वजह से एक शिशु मर गया। एक ऐसी घटना भी सामने आ रही है। Between Greater Noida and Noida, यानी कि ग्रेटर नोएडा और नोएडा के बीच में वो भटकते रहे, हॉस्पिटल्स के चक्कर लगाते रहे, लेकिन वो शिशु मर गया, जो न्यू बॉर्न था वो मर गया। ऐसी एक घटना आई है सामने निकल करके। आगे चलते हैं। The private, the private hospitals have been booked. अब जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं बुक कर लिए गए हैं, बुक का मतलब यहाँ पर उन पर केस कर दिया गया है, केस दर्ज कर दिए गए हैं फॉर एलिज्ड नेग्लिजेंस। एलिज्ड का मतलब होता है आरोपित, यानी कि आरोप ऐसा लगाया है कि उन्होंने नेग्लिजेंस की, लापरवाही की इन द केस, इस केस में। ठीक है गाइस, तो ये हमारा आज का आर्टिकल था। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, और जितनी भी वोकेबलरी मैंने आपको कराई है आप उसको लिखें, समझें, इस सेशन को बार-बार देखें। अगर आपका कोई भी डाउट फिर से रह जाता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगली video में। टिल देन टेक केयर, जय हिंद एंड बाय।